नमस्कार दोस्तों, सभी पेंशन धारकों का मैं एक बार फिर से आपके अपने पसंदीदा यूट्यूब न्यूज़ चैनल पर हार्दिक स्वागत करती हूँ। दोस्तों, पेंशन रिवीजन को लेकर सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में हीयरिंग होनी थी। OROP को लेकर जो केंद्र सरकार ने टाइम एक्सटेंशन डाली है उस मुद्दे पर तो आज हम विस्तार से जानते हैं कि क्या अपडेट इस पर कल निकल कर आई है। तो दोस्तों, सभी पेंशन धारक और OROP 2 लाभार्थी एक बार जल्दी से जुड़ जाएं और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ज़रूर से दबा लें, जिससे कि आपको आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पर ही प्राप्त हो सकें। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के सीधा हम आते हैं अपडेट पर। सुप्रीम कोर्ट की ऑफिशियल वेबसाइट हमने यहाँ पर ओपन कर रखी है। सबसे पहले तो दोस्तों आपको बता दें, <clears throat> जो हमारे पेंशन धारक हैं उनके लिए जो उन्होंने केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में दोबारा से टाइम एक्सटेंशन एप्लीकेशन डाल दी। एप्लीकेशन डालने के बाद जो है प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो के द्वारा एक रिपोर्ट जारी की गई है, जिसमें कैबिनेट अप्रूवल को मंजूरी मिल गई है और हमारे पेंशन धारकों की OROP 2 टेबल जारी होने के साथ साथ एरिया टेबल भी जारी कर दी गई है। हालांकि उसमें काफ़ी सारी खामियां हैं, लेकिन फिर भी टेबल जो है जारी ज़रूर से की गई है। हमने आपके साथ टेबल शेयर भी की है। लेकिन दोस्तों, क्योंकि उन्होंने पहले ही टाइम एक्सटेंशन में जो एप्लीकेशन डाली थी, तो अभी जैसे भुगतान और इंस्टॉलमेंट्स में अभी वैसे भी समय लगना ही है। तो जो हमारे सभी जो पेंशनर्स, फैमिली पेंशनर्स हैं, उनके लिए आज जो है उन्होंने पूरा दिन वेट किया पेंशन रिवीजन को लेकर कि क्या सुनवाई सुप्रीम कोर्ट में हुई, क्योंकि नए साल का पहला वर्किंग डे था और आज ही हीयरिंग रखी गई थी। तो दोस्तों, सबसे पहले तो हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि सभी पेंशनर्स, फैमिली पेंशनर्स जल्दी से जुड़ जाएं, क्योंकि ये अपडेट जो है एक तरह से कन्फ्यूजन हमारे पेंशन धारकों की है वो क्लियर हो जाए। तो दोस्तों, सबसे पहले तो हम आपको बता दें कि सुप्रीम कोर्ट ने अभी तक इस पर कोई फाइनल डिसीजन नहीं लिया है, यानी कि हीयरिंग आज हुई ही नहीं थी। यानी जो कल हीयरिंग होनी थी, हम कल की बात कर रहे हैं दो तारीख की, दो नम, दो जनवरी 2023 को हीयरिंग जो है नहीं हो पाई किसी कारणवश। अभी जो है एक दो दिन के बाद की डेट रखी गई है, तो अभी देखते हैं कि कब हीयरिंग होती है, क्योंकि हीयरिंग हुई है या नहीं हुई है इसे लेकर कोई हमारे पास ऑफिशियली अपडेट है ही नहीं और ना कोई सुप्रीम कोर्ट की ऑफिशियल वेबसाइट पर अपडेट शेयर की गई है OROP रिवीजन के अंतर्गत। तो दोस्तों, हो सकता है कि हीयरिंग ना हुई हो, लेकिन हीयरिंग की अगली डेट जल्दी ही हमें एक दो दिन के अंदर पता चल जाएगी अगर हीयरिंग नहीं हुई है तो। और अगर हीयरिंग हो गई है तो उसके बाद अगर कुछ ऑफिशियली अपडेट नहीं हुआ है तो वो आज या कल में एक दो दिन के अंदर जो है ऑफिशियली अपडेट भी हमारे पेंशनर्स के लिए हो जाएगा। तो दोस्तों, ज़्यादा कंफ्यूज इसमें रहने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि ये तीन महीने का समय जो गवर्नमेंट ने मांगा है, ये तीन महीने का समय है टोटली आपके भुगतान तक का, यानी कि आपकी इंस्टॉलमेंट्स के साथ साथ आपकी बढ़ी हुई पेंशन जो बेसिक पेंशन है उसके अंतर्गत।
तो दोस्तों, उम्मीद है कि सुप्रीम कोर्ट इसमें हमारे पेंशनर्स के फेवर में ही जो है फैसला दे, जल्द से जल्द फाइनल पेंशन टेबल जारी कर पेंशन भुगतान के आदेश करे, जारी करे। और जो हमारे pensioner, फैमिली pensioner जिनका एरियर जो है करीबन करीबन एक लाख बनता है, यानी ज़्यादा भी नहीं बनता है, तो उनका वन टाइम इंस्टॉलमेंट में ज़रूर से करे केंद्र सरकार, इसके लिए सुप्रीम कोर्ट आदेश जारी करे। ये हमारे पेंशन धारक चाहते हैं। अभी जो इंडियन एक्स सर्विसमैन मूवमेंट है वो काफ़ी अलर्ट है पेंशन रिवीजन को लेकर, क्योंकि जो पीआईबी ने टेबल तो जारी कर दी है लेकिन अभी तक इस पर कोई फैसला नहीं आ पाया है। तो दोस्तों, अभी जब भी हमारे पेंशन धारकों के लिए फाइनल पेंशन टेबल जारी करने के बाद भुगतान तिथि दी जाएगी तो दोस्तों वो हमारे पेंशनर्स के लिए बड़ी बड़ी खुशखबरी होगी। तो दोस्तों, अभी तो ऑफिशियली कुछ है नहीं और एक दो दिन के अंदर अगर कोई अपडेट इस पर आती है तो हम आपके साथ सबसे पहले जुड़ेंगे, शेयर करेंगे। तो दोस्तों, हमारे सभी जो पेंशनर्स और O R O P two लाभार्थी वीडियो देख रहे हैं उन सभी को जय हिंद, जय भारत। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, अपने साथी पेंशन धारकों के साथ शेयर जरूर से कर लें।